दोस्तों, जैसे ही गर्मियों का दिन आया, अब गर्मियों के दिन आते ही जो उत्तरी भारत जो है वहाँ पे 45 डिग्री से ऊपर ऊपर तापमान हो गया है। और जैसे ही 45 डिग्री से ऊपर तापमान हुआ तो यहाँ हमारे पशुओं के अंदर एक बदलाव देखने को मिला और वह बदलाव हमारा नुकसान काफ़ी कर रहा है। वह बदलाव क्या है, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा तो हमारे जो गौ माताएँ हैं या भैंसें हैं, हम भैंस या गौ माता जो भी पाल रहे हैं, जो भी घर में रख रहे हैं दूध के लिए, तो उसके अंदर दूध की जो देने की क्षमता है उसमें भारी गिरावट देखने को मिली है। क्योंकि गर्मी के कारण क्या होता है कि हीट स्ट्रोक बढ़ जाता है, अंदर पशु के अंदर गर्मी उत्पन्न हो जाती है और उसके कारण पशु का जो दूध देने की क्षमता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। मैंने यहाँ तक सुना है, मेरे पास पशुपालकों के फ़ोन आए हैं कि सर पिछली बार हमारी जो गाय है या भैंस है वह पिछली बार जब उसने डिलीवरी की थी, उसने बच्चा जना था तो वह सर्दियों में जना था और सर्दियों में उसी पशु का दूध 22 लीटर भी था, किसी पशु का दूध 24 से 25 लीटर भी था। लेकिन अब की बार जब वो गर्मियों के अंदर उन्होंने बच्चा जना है तो इस टाइम इस गर्मी के कारण, इस भयंकर गर्मी के कारण, तापमान बढ़ने के कारण वह जो दूध देने की क्षमता है वह मात्र 8 लीटर रह गई है या 7 लीटर रह गई है। तो बताइए क्या उपाय करें। तो दोस्तों आज मैं एक ऐसा फल जो कि धरती के ऊपर हर जगह पाया जाता है, आपको बताना चाहता हूं कि यह जो फल है वह फल हमारे महादेव यानी कि महाकाल को बहुत ज़्यादा पसंद है। इस फल का नाम है बिल्व। जी हाँ, इसको बेल पत्र भी कहा जाता है, बिल्व फल भी कहा जाता है। तो इसका फल और इसके पत्ते बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हैं। आप यह फल अपने पशुओं को उपयोग में करवाइए। इस फल को, जैसे जो फल होता है, बाहरी जो आवरण होता है इसका कड़क होता है, उस बाहरी आवरण को हटा करके अंदर जो गूदा निकलता है उस गूदे को आप पानी में घोल करके अपने पशुओं को थोड़ा सा देसी खांड के साथ में आप पिलाइए और फिर देखिए कितना चमत्कारिक रूप से आपका जो दूध, आपके पशु का दूध जो था वह 7 लीटर था या 8 लीटर था, वह वापस से अपनी पूरी क्षमता यानी कि 25 लीटर तक पहुंच सकता है यदि आप यह फल जो है बेल का जो फल है वो अपने पशु को खिलाएंगे, क्योंकि यह ठंडा भी है। दूसरी बात, इसके अंदर फैट कंटेंट भी पाया जाता है। इसमें 12.5% तक इसके अंदर फैट की यानी कि ऑयल की मात्रा मिलती है और 8.5% इसके अंदर शक्कर यानी कि शुगर की मात्रा पाई जाती है। तो दोस्तों इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की भी पूर्ति हो जाएगी और फैट की मात्रा के कारण आपके दूध के अंदर सिर्फ दूध ही दूध नहीं बढ़ेगा, दूध के अंदर आपका फैट भी बढ़ेगा। तो आप इस फल को यानी कि बेल के फल को अपनाइए और अपने पशुओं को स्वस्थ बनाइए। साथ में ही एक चीज़ और बताना चाहता हूँ आपको, यदि आसपास में ये फल नहीं मिलता है, आपके पास में पेड़ पौधे नहीं है या आपके पंसारी के पास में ये फल नहीं है, तो आप हमें भी ऑर्डर कर सकते हैं। हमने भी बेल के अच्छे फलों को, जो देसी जो बेल होता है, देसी बेल के फलों को इकट्ठा करके और उनके चूरन बनवाए हुए हैं। आप हमें बेल पाउडर के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। यह ऑर्डर आपका आपके घर तक आपको पहुंचा दिया जाएगा। ऑर्डर करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ऑर्डर कीजिए और आप अपना प्रोडक्ट अपने घर पे मंगवाइए। तो दोस्तों, जिस वृक्ष का मैं जिक्र कर रहा हूँ उस वृक्ष का नाम है बेल, बेलगिरी का वृक्ष, जो कि महादेव, देवाधिदेव महादेव को बहुत ज़्यादा प्रिय है। इसकी जड़ों के अंदर स्वयं महादेव का वास बताते हैं और जो इसके पत्ते होते हैं, इन पत्तों को त्रिदेव की संज्ञा भी दी जाती है। मैं आपको ये अभी इसके अंदर पत्ते नए आ रहे हैं, मैं आपको दूसरा वृक्ष दिखा रहा हूँ, आपको इसके पत्ते भी दिखाऊंगा और इसका फल भी दिखाऊंगा। दोस्तों, ये जो फल होते हैं, इसके फलों को देखिए, ये कितने फल ये ऐसे वृक्ष से गिर करके, इन पेड़ों से गिर करके और ख़राब हो जाते हैं और हम इनको नज़रअंदाज कर देते हैं। ये देखिए, छोटे फल हैं, इसके बड़े फल भी लगते हैं। मैं भी आपको दिखाता हूँ, इस पेड़ पे छोटे फल आए हैं, बड़े फल वाला मैं आपको पेड़ दिखाता हूँ। ये अपने खेत के ऊपर लगे हुए हैं, जहाँ महादेव जी का चबूतरा है उसी के पास में ये लगे हुए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये फल आपके लिए कैसे कैसे फ़ायदेमंद हो सकते हैं। आइए, यह बेलगिरी का जो पत्ते हैं वह हैं जो हम महादेव के अभिषेक में भी काम में लेते हैं और ये कितने ही हजारों टन पत्ते पेड़ों से गिरकर व्यर्थ हो जाते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं। इनका आप औषधि के रूप में काम में ले सकते हैं। यदि आपके पशु को ज्वर यानी कि बुखार है तो आप इन पत्तों का काढ़ा बना करके अपने पशु को पिलाइए, उसका बुखार उतर जाएगा। आपके पशु के यदि कील कांटा अगर चुभ गया है तो आप इसके पत्तों को मसल कर इसका रस उस जगह लगा दीजिए, वह कील कांटा अंदर ही अंदर गल जाएगा। यदि वह निकल नहीं रहा है तो पशु को आराम हो जाएगा। दूसरा, जो इसके फल आप देख रहे हैं, देखिए कितने बड़े-बड़े इसके फल आ रहे हैं। इन फलों का हम पशु के लिए गूदा प्रयोग करते हैं। इसके अंदर जो गूदा निकलता है वह आपने उसका जूस भी पिया होगा गर्मियों के दिनों में, बड़ा ही लजीज और स्वादिष्ट जूस होता है बेलपत्र का, आपने यह जूस पिया होगा। यह आपको अपने पशु को सेवन करवाना है और विशेषकर गायों को, हमारी गौ माताओं को यदि आप ये पिलाते हैं तो आपको गौ माताओं का स्वास्थ्य अच्छा मिलेगा, उनका दूध बढ़ेगा, दूध के अंदर फैट कंटेंट बढ़ेगा। साथ में ही जब आपके पशु इस फल को खाएंगे और इस फल से जो प्रोडक्टिविटी आएगी, जो दूध आएगा, उस दूध का जो गुणवत्ता होगी वह दोस्तों वह औषधि होगा, वह दूध बहुत ही फ़ायदेमंद होगा।
मतलब दूध की मात्रा तो आपकी बड़ी बढ़ गई, आठ नौ लीटर से आपका दूध बीस बाईस पच्चीस लीटर तक चला गया, आपका फैट बढ़ गया। साथ में ही उसके गुण देखिए आप, जो माताओं बहनों को स्त्री संबंधित जो रोग होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा वह दूध। यानी कि जिस फल को, जिस पशु को आपने ये फल खिलाया और उस पशु से वह दूध लिया, वह दूध आप उन माताओं बहनों को खिलाइए, उनकी बीमारियां दूर होगी। यदि किसी भाई के इन गर्मी के दिन में उनके गर्मी ज़्यादा बढ़ गई है, अंदर पेट के अंदर गर्मी हो गई है, जलन हो गई है, तो आप उस दूध का सेवन उन भाई को करवाइए, वह गर्मी ख़त्म हो जाएगी। पढ़ने वाले बच्चों को करवाइए, दिमाग तेज होगा। दूसरी बात, जो ये पत्ते हैं, यदि इन पत्तों का सेवन आप अपनी उन गौ माताओं को करवा रहे हैं, एक गौ माताओं के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि देसी गौ माताओं के बारे में जो जीतू भाई यानी कि जीतू रिवोशनरी जो चैनल है, उन्होंने जो काम किया है बहुत ही सराहनीय काम है। आप उनके चैनल को देखिए और देखते भी होंगे, बहुत ही शानदार वो काम कर रहे हैं और वहाँ पे उन्होंने देसी गायों के बारे में बताया है। आप भी उन देसी गायों का नॉलेज लीजिए। जीतू जी ने बहुत ही अच्छे ढंग से आपको हिंदुस्तानी गायों के बारे में अवगत कराया है। तो मैं आज जो आपको बता रहा था कि जब गौ माताओं को आप ये पत्ते खिलाते हैं तो इस पत्ते को खाने के बाद में जो दूध आएगा, उस दूध से जब वो दूध निकलेगा ना, तो एक तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि आपका बीपी, कोलेस्ट्रॉल या शुगर कितना भी हो, वह धीरे धीरे आपका बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर आप अपने पशु को ये पत्ते या ये बेल का जो फल है वह खिला रहे हैं तो पूरी तरीके से सही हो जाएगा। साथ में आपका दूध तो बढ़ी बढ़ रहा है। तो दोस्तों, जो आप केमिकल की गुलामी करते हैं, विदेशी टेक्निक पे चलते हैं, उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि हमारे वेदों के अंदर इसको, औषधियों को, जो जड़ी बूटियां हैं, इनको बहुत विशेष स्थान दिया गया है। और आज विदेशी लोग भी हमारी जो वैदिक संस्कृति है उसकी तरफ आ रहे हैं, इस पे पीएचडी कर रहे हैं, तो आप क्यों पीछे हट रहे हैं? आप भी तो इसका अनुसरण कीजिए और लाभ लीजिए अधिक से अधिक। जितना आप अवेयर होंगे, जितना सचेत होंगे, आप अपने पशुओं को, अपने खुद के स्वास्थ्य को अधिक से अधिक स्वस्थ बना सकेंगे। दोस्तों, आज की मेरी जानकारी इतनी ही थी। राम राम दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में और नए किसी टॉपिक के साथ में। मेरी और भी काफ़ी वीडियो हैं दूध से बढ़ाने से रिलेटेड हैं, जिनकी प्लेलिस्ट में आपको ये साइड में दिखाई जाएंगी, से बढ़ाने से संबंधित या अन्य जो वीडियो हैं वो आप देख सकते हैं। सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो सब चैनल का जो लोगो दिखाई दे रहा है, इस चैनल के क्लिक करके आप हमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।